Good morning to all of you. सुबह के सात बज चुके हैं और आज जैसा कि 9th मई है और 9th मई के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं वो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछने वाला हूं, उस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा आपको कमेंट करके बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि कल मैंने आपसे 8 मई के दिन क्वेश्चन ऑफ द डे में क्वेश्चन पूछा था कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ये कहाँ लोकेटेड है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ है। आप लोग में से बहुत सारे लोगों ने आंसर दिया था जो कि जेनेवा होता, ठीक है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कहाँ लोकेटेड है? जेनेवा में लोकेटेड है। जेनेवा स्विट्जरलैंड इसका राइट आंसर होता। यहाँ देखिए आप लोग में से बहुत सारे लोगों ने इसका करेक्ट आंसर दिया था, जैसे कि सुरभि, सचिन, पूनम, प्रहलाद, प्रिंस, मानसी, अनामिका, आस्था, विश्वजीत, जीत, पर्वत, अर्जुन, शुभोश्री, मनीषा, सुरजीत, सूर्या, अंकिता एंड शुभांगी। इन सभी का आंसर जिनेवा था। आप सबका मुबारक, आप सबको मुबारक हो, आपका आंसर सही था। चलिए पहला क्वेश्चन आज के दिन का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपको बताना है कि कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने, कौन से स्टेट गवर्नमेंट जो कि रिसेंटली लॉन्च किए हैं निगाह प्रोग्राम, जितने भी लोग जो माइग्रेंट रिटर्नी है उनके फैमिली को एजुकेट करने के लिए। तो निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में प्रवासी रिटर्न के परिवार के सदस्यों को शिक्षित करने के लिए एक निगाह कार्यक्रम शुरू किया है? क्या होगा राइट आंसर? एक क्वेश्चन के लिए आपको मिलते हैं 30 सेकंड। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट ने ही जो है निगाह प्रोग्राम लॉन्च किया है, ये इनका इनिशिएटिव है उन सभी सदस्यों के लिए जो लोग माइग्रेंट हैं, ठीक है, माइग्रेंट रिटर्नी है, उनके सदस्यों को शिक्षित करने के लिए यह निगाह, निगाह कार्यक्रम शुरू किया गया है। वेरी गुड। अब हम लोग चलते हैं सेकेंड क्वेश्चन की तरफ। आपको बताना है कि भारत में प्रथम राज्य वो कौन सा है जिसने mid day meal ration start किया है। Name the first state in India which provides mid day meal ration. ये वो कौन सा राज्य है? यस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश वो ऐसा पहला राज्य है जिसने mid day meal ration start किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि नेम द इंडियन स्टेट या union territories which has highest unemployment rate of 75.8%, ठीक है, as on end of April 2020 as per centre for monitoring Indian economy data. Indian economy data के अनुसार वो कौन सा ऐसा राज्य या यूनियन टेरिटरीज है जिसका highest number of employment rate रहा है 8%। वो कौन सा है? चलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पुदुचेरी। ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर ये रहा कि name the Indian state which has launched the national scholarship online portal under Mukhyamantri Yuva Yoga Yog Yojana. Okay, ये क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि उस भारतीय राज्य का नाम बताइए जिसने मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना के तहत राष्ट्रीय छात्रवृत्ति ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है। वो कौन सा राज्य है? यस, करेक्ट आंसर त्रिपुरा हो जाएगा। त्रिपुरा ही वो राज्य है जिसने ऑनलाइन पोर्टल स्टार्ट किया है, किसके अंडर में? मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना। ओके, और इस जो पोर्टल का, इस वेबसाइट का नाम क्या है? Scholarship dot G O V dot in जो है ये उस वेबसाइट का नाम है। ओके, त्रिपुरा के जो चीफ मिनिस्टर हैं विप्लव कुमार देव, उन्होंने ही ये लॉन्च किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि who has been extended as goodwill ambassador of United Nation Environment Programme for 2 years till 2022, जो कि अभी प्रेजेंट टाइम में भी वो ब्रांड एम्बेसडर है, अब उनके जो टेन्योर है उसको 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। वो कौन से ऐसे अभिनेत्री हैं, इसका आंसर आपको देना है। वो कौन से ऐसे अभिनेत्री है जिसका 2 साल के लिए टेन्योर बढ़ा दिया गया है goodwill ambassador of United Nation Environment Programme UNEP के? यस, करेक्ट आंसर हो जाएगा दिया मिर्जा। दिया मिर्जा जो कि प्रेजेंट टाइम पे गुडविल एम्बेसडर है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की, उनका कार्यकाल 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यही रहा। आपको बताना है कि name the person who has been sworn in as the prime minister of Iraq recently, May 2020। Iraq के नए प्राइम मिनिस्टर के रूप में किसने शपथ ली है ये आपको बताना है। Name the person who has been sworn in as the prime minister of Iraq recently, क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? मुस्तफ़ा अल किदमी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर। ओके, मुस्तफ़ा अल कदहिमी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपको बताना है कि भारत का कितना रैंक है अगर हम बात करें एक्टिव इंटरनेट यूजर का, जिसका भी उम्र 5 साल से ज़्यादा है उन सबको हम एक्टिव इंटरनेट यूजर के कैटेगरी में डालते हैं, तो भारत का रैंक कितना है ये आपको बताना है। तो देखिए भारत का रैंक दूसरा है, ठीक है, भारत रैंक 2 पे आता है एक्टिव इंटरनेट यूजर की अगर हम बात करें तो, और अगर हम पहले नंबर की बात करें तो वो है आपका चाइना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं हम लोग। आपको बताना है कि वर्ल्ड एथलेटिक्स डे 2020 ये किस दिन सेलिब्रेट हुआ है। ठीक है, when was the World Athletics Day 2020 was celebrated? What is the right answer for this question? Yes, 7 मई को वर्ल्ड एथलेटिक्स डे 2020 सेलिब्रेट होता है। कब? 7 मई 2020।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से कि purple frog will soon be crowned as amphibians of which state. बैंगनी मेढक को जल्द ही किस राज्य के उभयचर के रूप में ताज पहनाया जाएगा? किस राज्य के, किस राज्य में होगा ये पर्पल फ्रॉग? यस, केरला इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, purple frog will soon be crowned as Kerala's state amphibians. The species is also known as Maveli frog. ठीक है, मवेली फ्रॉग के नाम से भी ये जाना जाता है, M A V E L I, Maveli frog के नाम से भी ये जाना जाता है species purple frog. Very very important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि which Indian has been re elected to International Narcotics Central Board. किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में फिर से चुना गया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा जगजीत पवादिया जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। री इलेक्टेड हुए हैं ये, किस कहाँ री इलेक्टेड हुए हैं? International narcotics central sorry control board में। कौन है? जगजीत पवादिया। सात मई जो को वो बने, सात मई को जो है ये वापस से चुने गए थे, ठीक है, सात मई को। ओके, तो चलिए यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन ऑफ the day में क्वेश्चन आ चुका है। आपको बताना है कि when was the International Day for Monuments and Sites of was observed. International Day for Monuments and Sites was observe किस दिन को होता है? ये आपके सामने चार ऑप्शंस है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ये आपको कमेंट करके बताना है। ओके, करंट अफेयर्स के वीडियोस इस सेशन में आप आए, आप सभी को थैंक यू सो मच. तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.